नमस्कार दोस्तों, आज दोस्तों आपसे बात करेंगे नोटबंदी चैप्टर टू के रिगार्डिंग। नोटबंदी के रिगार्डिंग जो पहले नोटबंदी हुई थी 2016 में, उसमें बैंक RBI ने 500 और 1000 के नोट को बंद कर दिया था। चैप्टर टू में दोस्तों नोटबंदी demonetisation जो हो रही है वो है 2000 के नोट को बंद कर दिया गया है। 2000 के नोट को जो मार्केट में चलन है उससे बाहर कर दिया गया है और इसकी पूरी डिटेल जानकारी लेते हैं आज की इस वीडियो में। 2000 का जो बैंक नोट है, RBI ने एक सर्कुलर जारी किया 19 मई 2023 को और इसमें कहा कि इसको हम विड्रॉल करते हैं। इसको जो मार्केट चलन में जो बैंक में लेन देन के कारण ये बैंक में यूज़ नहीं हो सका, बैंक में जमा कर सकते हैं लेकिन बैंक इसको वापस लोगों को इशू नहीं कर सकता। 2000 का जो नोट है वो नवंबर 2016 में demonetisation के बाद इशू किया था RBI ने under section 24(1 of the RBI act 1934। इसके बाद जो पहले 500 और 1000 के नोट चलते थे वो इन्होंने विड्रॉल किए थे RBI ने और कहा था कि ये अभी लीगल टेंडर नहीं रहेंगे। इसके बिहाफ के ऊपर जो करेंसी की जो मात्रा को सही करने के लिए मार्केट में उसके लिए 2000 के नोट को लाया गया। अभी दोस्तों 2000 का नोट जो कि पिछले कुछ सालों में अफवाह लोगों में भी ये है कि ये मार्केट चलन से बाहर हो जाएगा, दोबारा से बंद हो जाएगा और उनकी जो बातें हैं वो हकीकत हो गई कल RBI के सर्कुलर के रिगार्डिंग। बात करते हैं इस जो अजय 2000 का नोट है ये इशू किया था नवंबर 2016 में, जो कि एटीएम से भी निकलते थे, बैंकों से भी निकलते थे, सब जगह दो इसको अलग अलग साल में 2017, 18, 19, 22 में अलग अलग इसको बाद में इशू किया गया मार्केट में करेंसी की मकदार को सही रखने के रिगार्डिंग। 2000 का जो नोट है उसमें जो RBI ने लेटर लिखा है 23 मई 2023 से किसी भी बैंक शाखा में जाके, ज़रूरी नहीं आपका वहाँ पे खाता हो, आप एक साथ 2000 के 10 नोट बदलवा सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं। 2000 के 10 नोट it means 20,000 rupees आप बिना किसी बैंक खाते में डिपॉजिट किए 23 मई 2023 में बैंक में जाके वहाँ जाके कोई भी करेंसी नोट वहाँ से ले सकते हैं। अगर आपका खाता है बैंक में तो आप 2000 के नोट अपने बैंक अकाउंट में जमा कर सकते हैं, उसकी कोई भी आ, मात्रा RBI की तरफ से डिफाइन नहीं की गई। दोस्तों 2000 का जो नोट है ये 30 सितंबर 2023 तक बैंक को जमा कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आपके पास खाते कुछ रह जाते हैं, अगर नोट किसी के पास भूल चूक में, तो भी वो RBI की जो मेन ऑफिस हैं, स्टेट ऑफिस हैं, वहाँ जाके उनको एक्सचेंज कर सकते हैं। वह अथवा 30 सितंबर 2023 तक वो किसी भी बैंक शाखा में जाके अपने खाते में जमा कर सकते हैं, कोई उसकी मिकदार नहीं बताई गई। और अगर उनको एक्सचेंज करना है तो 10 नोट एक साथ एक दिन में वो एक बंदा एक्सचेंज कर सकता है। ये RBI की गाइडलाइन जो कि कल RBI की तरफ से जारी की गई थी। अब बातचीत करते हैं कि 2000 का जो नोट है इसकी हिस्ट्री के बारे में।
2000 का जो नोट है दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले ही आपको बता दिया कि पहली जो नोटबंदी हुई थी चैप्टर वन, उसमें इसको बंद कर लाया गया था 2016 में 500 और 1000 के नोट को बंद करने के रिप्लेसमेंट में, ताकि मार्केट में जो करेंसी की मात्रा सही रहे। RBI की तरफ से 370 करोड़ से भी ज़्यादा नोट छापे गए थे 2000 के। 2000 का जो नोट है वर्ष 2016 में इंट्रोड्यूस किया गया और 354.29 करोड़ नोट छापे गए। इसका मूल्य था 7.8 लाख करोड़ कीमत। इसके बाद 2017 में 11.15 करोड़ नोट छापे गए, जिसकी कीमत थी बाईस हज़ार तीन सौ करोड़ इनकी कीमत के ये नोट छापे गए थे 2017 में। इसके बाद 2018 में इसकी जो कीमत 9340 कीमत के नोट छापे गए और 4.67 करोड़ के नोट छापे गए। बहुत ही कम नोट छापे गए, सबसे कम नोट 2018 में छापे गए। इसके बाद दोस्तों मार्केट में जो 2000 का नोट है, कुल सात लाख थर्टी नाइन हज़ार कीमत के नोट मार्केट में चलन है, मार्केट में घूम रहे हैं सात लाख उनतालीस हज़ार की कीमत के नोट। 2000 का जो नोट है ये वर्ष 2018 में इसको छापने का खर्चा, 2018 में एक नोट को बनाने का खर्चा 3.54 रुपीज़ आता था 2018 में, जब नोट की एक नोट की छपाई की जाती थी। इसके साथ से आप मल्टीप्लाई करके पूरे नोट्स की कीमत निकाल सकते हैं कितना खर्चा हो गया। अप्रॉक्सीमेट 1500 प्लस करोड़ रुपीज़ 2000 के नोट को छापने में लगे, लेकिन अभी RBI ने इसको बंद कर दिया गया है। 23 मई से आप अपनी बैंक शाखा में एक्सचेंज कर सकते हैं या फिर आप अपने खाते में जमा कर सकते हैं और 30 सितंबर तक ये पूरी तरह का लीगल टेंडर ख़त्म हो जाएगा 2000 के नोट का। उसके बाद आप बैंक शाखा में अगर नहीं जमा करवा पाए तो RBI के किसी ऑफिस में जाके जमा करवा सकते हैं। ये तो थी दोस्तों करेंसी के रिगार्डिंग इंडियन गवर्नमेंट के तरफ से लिया गया, RBI की तरफ से जारी किया गया एक लेटर के regarding information. Thank you for watching this video.